नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप शुक्ला। आज हम एक विषय पे बात करेंगे जो अभी बहुत ज़्यादा प्रचलित है और जिस पे जमकर राजनीति हो रही है। मामला है पीएम नरेंद्र मोदी के बयान का, जिस पे उन्हें, उन्होंने यूपीए का जो गठबंधन है, जिसका नाम I.N.D.I.A यानी इंडिया रखा गया है, उस पर उन्होंने सवाल तो उठाया ही, लेकिन उस नाम को उन्होंने ऐसी चीज़ों से जोड़ दिया है जिस पे जमकर विवाद हो रहा है, सवाल उठ रहे हैं और PM मोदी के सवाल पर भी लोग बड़े सवाल कर रहे हैं क्योंकि उस नाम में इंडिया जुड़ा हुआ है। आपको जैसे मालूम होगा कि पीएम नरेंद्र मोदी ने बयान देते हुए ये कह दिया था, यूपीए को कुकर्मी तक बता दिया था कि जो लोग कुकर्म करते थे पहले और कोई भी कारोबारी है वो कुकर्म करता है, बैंकरप्ट हो जाता है, चार सौ बीसी करते हुए पकड़ाता है, तो वो अपना नाम बदल लेता है और नए नाम के साथ वो कारोबार करता है। इसी तरह उन्होंने सिमी का उदाहरण देते हुए बताया था, जो आतंकवादी संगठन था स्टूडेंट का, स्टूडेंट्स का जो सिमी पे फिर बैन हुआ, सिमी कई आतंकवादी गट, जो गतिविधियां हैं उस पे सिमी के लोग पकड़े गए। सिमी ने अब बाद में अपना नाम पीएफआई रख लिया, पीएफआई भी प्रतिबंधित है। उसके बाद उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम में भी इंडिया जुड़ा हुआ था, लेकिन उनका काम भारत देश को लूटना था। और कुल मिला के उन्होंने जो आतंकवादी संगठन इंडियन मुजाहिदीन है उसका उदाहरण एक भाजपा की बैठक में दिया और बताया कि मुजाहिदीन के साथ इंडिया का नाम जोड़ने से वो इंडिया के हित में, इंडिया के पक्ष में काम नहीं करने लगेंगे। तो नाम से कुछ नहीं होता, काम से होता है, नीयत से होता है। इस पर जो है, छत्तीसगढ़ के उप मुख्यमंत्री TS Singh Deo ने करारा जवाब दिया है कहें तो, और काफ़ी लंबा बयान TS Singh Deo जी ने दिया है प्रधान, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बयान पे कि भाजपा जो है वो यूपीए का जो नया संगठन है इंडिया, उसमें जो विपक्षी दल एक साथ आए हैं, एक साथ जुटे हैं और जो वोटों का अंतर उन पार्टियों के बीच में था उसके बाद भी एकजुट होकर एक मंच के नीचे आए हैं और इंडिया फॉर्म जो उन्होंने किया है, पार्टी का नाम जो नया दिया है और इंडिया नाम का ग्रुप जो फॉर्म किया है, उसको लेकर प्रधानमंत्री विचलित हो गए हैं। TS Singh Deo ने कहा कि इंडिया शाइनिंग ये नारा भाजपा के जो वरिष्ठ नेता हैं और श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी, उन्होंने भी इंडिया शाइनिंग की बात करी थी, भाजपा के नेताओं ने इसे नारा दिया था, अभियान चलाया था। तो तमाम जगह, चाहे मेक इन इंडिया की बात कर लें, तमाम जगह इंडिया का नाम जुड़ता है। इस पर ऐसे अगर प्रधानमंत्री कह रहे हैं तो उनकी मानसिकता को दर्शाता है कि वो विचलित हो चुके हैं। तो पहले हम सुनाते हैं आपको कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या कहा, उसके बाद आप सुनिएगा कि जो उप मुख्यमंत्री है TS Singh Deo, उन्होंने क्या कहा और उस पर अपनी राय दीजिएगा।
सबसे बड़ी दशा दिशा विहीन दिशा विहीन पार्टी बनकर रह गई है।
इन दिनों कांग्रेस और उसके सहयोगी दलों ने एक नया पैंतरा चला है। ये पैंतरा है नाम बदलने का। पहले के जमाने में राजस्थान के लोग व्यापारियों की दुनिया बराबर जानते हैं। पहले के जमाने में कोई पीढ़ी, कोई कंपनी अगर बदनाम हो जाए, उसके फ्रॉड करने वाली कंपनी का चिट्ठा निकल जाए, तो तुरंत वो कंपनी वाले नया बोर्ड लगा करके अपना कारोबार शुरू कर करके लोगों को भ्रमित करने का काम करते हैं और नाम बदल करके लोगों को मूर्ख बना करके अपना धंधा पानी चलाने की कोशिश करते हैं। कांग्रेस और उसके साथियों की जमात ऐसी फ्रॉड कंपनियों की नकल कर रही है। यूपीए के कुकर्म लोगों को याद ना आए, इसलिए इन्होंने अपना नाम यूपीए से बदलकर I.N.D.I.A कर दिया और इतना लंबा कर दिया कि लोग भूल जाएं। यूपीए के नाम बदले नाम बदला है ताकि ये आतंकवाद के सामने घुटने टेकने का अपना पाप छिपा सके। इंडिया नाम तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने में भी था, ईस्ट इंडिया कंपनी में भी इंडिया था कि नहीं था? लेकिन इंडिया नाम अपनी भारत भक्ति दिखाने के लिए नहीं, बल्कि भारत को लूटने के इरादे से लगाया गया था। आपको याद होगा कि कांग्रेस के शासनकाल में सिमी यानी student Islamic movement of India बना था। नाम में इंडिया था, लेकिन मिशन इंडिया को आतंकी हमलों से बर्बाद करने का था। जब इसके कुकर्म सामने आए तो सिमी पे बैन किया गया और ये बैन हुआ तो फिर नया नाम लेकर आए, उन्होंने भी नाम बदला, पीएफआई। सिमी बन गया पीएफआई, यानी पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया। नाम नया, नाम में फिर इंडिया, लेकिन काम वही पुराना। साथियों, I.N.D.I.A के नाम के लेबल से ये अपने पुराने कारनामों को छुपाना चाहते हैं।
ये अत्यंत दुर्भाग्य की बात है कि प्रधानमंत्री जी इंडिया को मुजाहिदीन से जोड़ रहे हैं या ईस्ट इंडिया कंपनी से जोड़ रहे हैं। संविधान में जो बात अंकित है, भारत दैट इज़ इंडिया, संविधान में अंकित है, उनके स्वयं के दल के एक प्रधानमंत्री ने इंडिया शाइनिंग का नारा दिया, स्वयं वर्तमान प्रधानमंत्री जी ने मेक इन इंडिया कहा, तो ये मुजाहिदीन था। इंडिया शाइनिंग मुजाहिदीन देश में चमक रही थी। यानी कैसी बात कर रहे हैं प्रधानमंत्री जी, विचलित हैं।
कारण क्या लगता है इसके पीछे कारण क्या होगा?
देखिए सामने बात आ गई कि एक जो लोगों ने सोचा नहीं था कि विपक्ष के दल जो अलग-अलग दिखते हैं, अलग-अलग विचार के हैं, एक दूसरे से चुनाव लोकल लेवल पे लड़ते हैं, वो कैसे एक मंच पे बैठ पाएंगे? वो तो अलग थलग हो ही जाएंगे, साथ आ ही नहीं पाएंगे। ये भारतीय जनता पार्टी के मन में थी। आप राज्यवार अगर देखिएगा कि अगर आज हिमाचल में बीजेपी नहीं है, आज पंजाब में बीजेपी नहीं है, आज दिल्ली में बीजेपी नहीं है, आज कर्नाटक में अब बीजेपी नहीं है, आज केरला में बीजेपी नहीं है, आज तमिलनाडु में बीजेपी नहीं है, आज आंध्रा में बीजेपी नहीं है, आज तेलंगाना में बीजेपी नहीं है, आज राजस्थान में बीजेपी नहीं है, छत्तीसगढ़ में बीजेपी नहीं है, झारखंड में बीजेपी नहीं है, बिहार में बीजेपी नहीं है, उड़ीसा में बीजेपी नहीं है, पश्चिम बंगाल में बीजेपी नहीं है। इन परिस्थितियों में अभी तक कंफर्ट जोन क्या था कि सब अलग-अलग हैं और सब आपस में लड़ेंगे तो हम तो जीत ही जाएंगे। वोट बट रहे हैं, चालीस परसेंट से कम वोट में हम बहुमत, स्पष्ट बहुमत बीजेपी अकेली पा जा रही है, तो हमारे लिए तो कोई दिक्कत नहीं है। अब जब ये दिख रहा है कि ये दल तो एक मंच पे आ जा रहे हैं और मतों के अंतर के बावजूद भी साथ बैठ ले रहे हैं, निर्णय कर ले रहे हैं, यहाँ तक कि उन्होंने अपने पहल के लिए एक नाम भी चयनित कर लिया, इंडिया, टैगलाइन भी उन्होंने जीत, भारत जीतेगा, जीतेगा भारत, भारत जीतेगा, टैगलाइन भी उन्होंने फॉर्मुलेट कर लिया। यानी सहमति बनते देख के वो विचलित हैं, मणिपुर को संभाल नहीं पा रहे हैं। अब प्रश्न उठेगा, जब आप मणिपुर को नहीं संभाल पा रहे हैं तो देश को संभालिएगा क्या?
तो आपने सुना कि दोनों ने क्या कहा। एक तो पहले तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो कहा, सिमी से जोड़ा, ईस्ट इंडिया कंपनी से जोड़ा, इंडियन मुजाहिदीन को जोड़कर उन्होंने उदाहरण देते हुए बहुत सारी बातें कही। तो कुछ लोग इस पे कह रहे हैं, हमारे वीडियोस पे कह रहे हैं कि उन्होंने सिर्फ उदाहरण दिया था, उन्होंने सीधा आरोप नहीं लगाया है। तो ये कहीं ना कहीं व्यक्तिगत आरोप नहीं है, खाली उन्होंने सवाल खड़ा किया है। तो कहीं इसे बहुत कुछ गंभीरता से लेकर कह रहे हैं कि जो बरगलाने का काम जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं, ऐसा उन्हें नहीं करना चाहिए, मर्यादा रखनी चाहिए। और कांग्रेस जो है और कांग्रेसी जो नेता हैं और जो कार्यकर्ता हैं, इस पर खासे हमलावर हैं और बार बार कह रहे हैं कि जो विपक्षी एकता है उसको देखकर पीएम नरेंद्र मोदी और भाजपा जो है वो विचलित हो गई है। तो इस पर आप क्या सोचते हैं ज़रूर हमें बताइएगा, क्योंकि आपकी राय हमारे लिए बहुत ज़्यादा मायने रखती है। नमस्कार।